नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net विषय हिंदी की हमारी तैयारियां चली हैं दोस्तों। तो इसके अंतर्गत हमने एक महीना एक लक्ष्य जो ये सीरीज़ शुरू की है मॉक टेस्ट की, और आज हमारा जो मॉक टेस्ट है वो चौथा मॉक टेस्ट है। और इससे पहले हमने अपने तीन मॉक टेस्ट की सीरीज़ कर ली हैं। अगर आपने अभी तक हमारी वो वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें भी चेक कर सकते हैं। एम सी क्यूज़ के नाम से हमारी प्लेलिस्ट बनी हुई है। तो इसके अंतर्गत हम पढ़ रहे हैं, दिसंबर 2019 में एग्ज़ाम हुआ था, उसके हमने 50 क्वेश्चन डिस्कस कर लिए थे। इक्यावन से 75 तक के प्रश्न हम आज देखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। देखिए, सबसे पहले प्रश्न है, द्विवेदी युगीन कविता की प्रमुख प्रवृत्तियां हैं। तो इनमें से हमने देखना है कि कौन-कौन सी ऐसी प्रवृत्तियां हैं जो द्विवेदी युग की कविताओं में देखने को मिलती थी। तो विकल्प है देखिए, समाज सुधार, गीति काव्य की प्रचुरता, स्वच्छंदता और इतिवृत्तात्मकता। तो देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा समाज सुधार और इतिवृत्तात्मकता। मतलब कहने का मतलब क्या है कि इसका जो सही उत्तर है वो होगा ए और डी। तो विकल्प नंबर तीन इसका क्या है, बिल्कुल सही है। तो समाज सुधार और इतिवृत्तात्मकता की बात जो थी वो उसमें प्रमुख थी। अगला हम प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर बावन। ये कहते हैं कि निम्नलिखित में से गीति नाट्य हैं। तो देखिए चार विकल्प हैं, चार में से दो देखने हैं हमने कि गीति नाट्य कौन-कौन से हैं। देखिए अग्निलीक है, उन्मुक्त है, नेपथ्य राग और त्रिशंकु। तो इनमें से जो गीति नाट्य हैं देखिए वो हैं अग्निलीक और उन्मुक्त। तो ये दो क्या हैं, गीति नाट्य हैं। जबकि नेपथ्य राग क्या है, ये नाटक है, और त्रिशंकु क्या है, ये निबंध है अज्ञेय का। हालांकि त्रिशंकु के नाम से अलग-अलग रचनाएं हैं। यहाँ पर हम देख लेते हैं जो निम्नलिखित में से गीति नाट्य कौन से हैं, ए और बी इसका सही आंसर होगा, अग्निलीक और उन्मुक्त। अब हम देखते हैं कि त्रिशंकु के नाम से लगभग दो तीन रचनाएं हैं अलग-अलग, तो वो कौन-कौन सी हैं। देखिए अलग-अलग विधाओं की रचनाएं हैं। कहानी संग्रह मन्नू भंडारी का है 1978 में, जबकि निबंध संग्रह किसका है, अज्ञेय का है, ये 1945 में उन्होंने लिखा था। देखिए नाटक किसका है, बृजमोहन शाह का क्या है, नाटक है त्रिशंकु के नाम से ही। तो ये अलग-अलग विधाओं में है, इसके शीर्षक एक ही है लेकिन इनकी विधाएं क्या हैं, अलग-अलग हैं। तो हो सकता है इस तरीके से पूछ लिया जाए कि जो मन्नू भंडारी का त्रिशंकु है वो किस विधा की रचना है, या अज्ञेय के त्रिशंकु है किस विधा की रचना है, इस तरीके से हमें पूछा जा सकता है। तो हमें ये भी याद करना जरूरी है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, शास्त्रानुसार अर्थ प्रकृति के प्रकार कौन से हैं। तो देखिए अर्थ प्रकृति के प्रकार पूछे गए हैं शास्त्रों के अनुसार, यत्न, विमर्श, बिंदु या फिर बीज। तो इनमें से दो हैं, दो नहीं हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर सी और डी क्या है इसमें सही हैं। बिंदु और बीज क्या हैं, ये अर्थ प्रकृति के प्रकार माने जाते हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि अर्थ प्रकृति होती क्या है। देखिए नाटक में वह चमत्कारपूर्ण बात जो कथावस्तु को कार्य की ओर बढ़ाने में सहायक होती है। तो देखिए कथावस्तु को किसकी ओर, कार्य की ओर बढ़ाने में सहायक होती है वो, उसको क्या कहते हैं, अर्थ प्रकृति कहते हैं। और ये चार प्रकार की कही गई है।
सॉरी पांच प्रकार की कही गई है। बीज, बिंदु, पताका, प्रकरी और कार्य। तो ये इस तरीके से ही पूछी जाती हैं कि इनको आपने क्रम वाइज भी अगर याद करना है तो इसी तरीके से इनको रखना है, बीज, बिंदु, पताका, प्रकरी और कार्य। तो ये है अर्थ प्रकृति। अब हम देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न देखिए, भीष्म साहनी कृत उपन्यास तमस का कथानक किन मुख्य विषयों पर केंद्रित है? तो तमस उपन्यास पर हमने पूरा का पूरा एक लेक्चर तैयार किया हुआ है कि उसकी कथा वस्तु क्या है, कौन कौन सी चीज़ें जो है उसके मुख्य विषय क्या हैं, ये हमने विस्तार से उसमें डिस्कस किए हैं। अगर आपने वो वाली वीडियोस देखनी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर इकाई छः देख सकते हैं, वहाँ पर हमने तमस उपन्यास को किया हुआ है। ठीक है, अब देख लेते हैं इसके विकल्प क्या है कि विभाजन की त्रासदी है, सामाजिक विषमता है, स्त्री विमर्श है, सांप्रदायिक विद्वेष है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए, जो विभाजन की त्रासदी पर ये लिखा गया है, महज पाँच दिन की कहानी है इसमें देखिए, है ना। और डी विकल्प है देखिए सांप्रदायिक विद्वेष, हिंदू मुस्लिम दंगों के जो बताए गए हैं, है ना, साथ ही साथ सिखों के साथ भी होते, तीन जो समुदाय हैं वो। तो कहने का मतलब क्या है, विभाजन की त्रासदी भी उसमें है और सांप्रदायिक विद्वेष भी है। तो ए और डी विकल्प नंबर ए में ही है, एक में ही है देखिए ये ए और डी। तो इसका जो सही उत्तर होगा विभाजन की त्रासदी और सांप्रदायिक विद्वेष। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि प्रेमचंद की किन कहानियों में देशी रियासतों के राजाओं का चरित्र और वहां चलने वाली राजनीतिक गतिविधियों का चित्रण मिलता है। तो देखिए प्रेमचंद की कहानियां भी बेहद महत्वपूर्ण हैं, है ना। तो विकल्प हैं देखिए रियासत का दीवान, पंच परमेश्वर, शतरंज के खिलाड़ी, बड़े भाई साहब। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा रियासत का दीवान और शतरंज के खिलाड़ी। ए और सी इसका क्या है सही आंसर होगा, विकल्प नंबर तीन। क्लियर है। तो इनमें क्या है, जो देसी रियासतों के राजाओं हैं उनका चरित्र और वहाँ चलने वाली जो राजनीतिक गतिविधियाँ हैं इसमें देखने को मिलती हैं। जबकि बड़े भाई साहब क्या है वो शिक्षा व्यवस्था के ऊपर व्यंग्य है एक तरीके से, है ना। आगे अब हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर छप्पन। ये कहते हैं कि निम्नलिखित में से हिंदी के यात्रा वृत्तांत हैं। तो देखिए यात्रा वृत्तांत पूछा गया है कि कौन कौन से हैं। याद हो कि न याद हो, अरे या यावर रहेगा याद, आखिरी चट्टान तक जिनकी याद हमेशा रहेगी। तो देखिए इनमें से जो यात्रा वृत्तांत हैं वो हैं अरे या यावर रहेगा याद, ये किसका है? यह है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का। ये कब लिखा था इन्होंने? उन्नीस सौ तिरपन में। जबकि आखिरी चट्टान है ये भी किसका है? ये है जो मोहन राकेश हैं उनका है ये, ठीक है, आखिरी चट्टान। तो ये भी उन्नीस सौ तिरपन में लिखा गया है। तो ये दो क्या है, यात्रा वृत्तांत है। जबकि याद हो कि न याद हो काशीनाथ सिंह की रचना है ये, और ये संस्मरण है, ठीक। और जिनकी याद हमेशा रहेगी अमृत राय द्वारा लिखा गया है, ये उन्नीस सौ बयानवे में है और ये भी क्या है, संस्मरण है। तो देखिए दो इसमें से संस्मरण है, दो क्या थे इसमें हमारे यात्रा वृत्तांत थे। पहला और लास्ट क्या है, ये है संस्मरण। किसके? पहला है आपका काशीनाथ सिंह का और चौथा जो है जिनकी याद हमेशा रहेगी ये किसका है, अमृत राय का। तो दोनों कब लिखे गए हैं, उन्नीस सौ बयानवे में दोनों लिखे गए हैं। क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, निम्नलिखित में से दलित जीवन पर आधारित उपन्यास हैं। तो देखिए दलित जीवन पर आधारित उपन्यासों के बारे में पूछा गया है। धरती धन न अपना, ठीकरे की मंगनी, कठगुलाब और यथा प्रस्तावित। तो देखिए धरती धन न अपना उपन्यास भी हमने डिस्कस कर लिया है क्योंकि ये हमारे पाठ्यक्रम में भी शामिल है। तो ये जो उपन्यास है ये क्या है, दलितों के जीवन पर आधारित उपन्यास है। और इसके अलावा ठीकरे की मंगनी नहीं है, कठगुलाब भी नहीं है। फिर आता है आपका जो यथा प्रस्तावित उपन्यास है गिरिराज किशोर का, ये भी क्या है, दलित के जीवन पर आधारित है। मतलब जो ऑफिस में क्या होता है, ये गिरिराज किशोर का है, ऑफिसों में क्या होता है, जो निम्न जाति के लोग हैं, है ना, जो चतुर्थ श्रेणी के लोग हैं, उनके साथ क्या है, गलत व्यवहार किया जाता है, ये इसमें देखने को मिलता है यथा प्रस्तावित में। तो ये दो क्या हैं, दलित जीवन पर आधारित उपन्यास हैं। आगे अब हम देख लेते हैं अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से व्यंग्य रचनाएं कौन सी हैं? भूलने के विरुद्ध, जीप पर सवार इल्लियां, अपनी अपनी बीमारी, निषाद बांसुरी। तो देखिए ये व्यंग्य रचनाएं पूछी गई हैं, है ना, तो इनमें से किस किस की हैं, कौन कौन सी हैं। देखिए जीप पर सवार इल्लियां और अपनी अपनी बीमारी, तो ये कैसी हैं, व्यंग्यात्मक रचनाएं हैं। क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित काव्य हैं। तो देखिए जयशंकर प्रसाद के काव्य पूछे गए हैं, तितली, उर्वशी जो चंपू काव्य है, ईरावती या फिर झरना। तो देखिए तितली क्या है इनका, तितली है इनका उपन्यास, और ईरावती भी क्या है, उपन्यास है। कंकाल, तितली, ईरावती, ये इनके तीन उपन्यास हैं। ठीक है, जबकि झरना क्या है, ये इनका काव्य संग्रह है, है ना। तो उर्वशी और झरना ये दो क्या हैं, यही इसका उत्तर होंगे, बी और डी। क्लियर है, विकल्प नंबर दो। तो ये हैं जयशंकर प्रसाद की काव्य। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न नंबर साठ, निम्नलिखित में से डायरी साहित्य है। तो देखिए प्रवास की डायरी, एक साहित्यिक की डायरी, दिल्ली मेरा प्रदेश, ऋण जल, धन जल। तो इनमें से जो डायरी साहित्य देखिए वो है प्रवास की डायरी, ये हरिवंश राय बच्चन जी की है। ठीक है ना। तो इन्होंने कब लिखा था इसको, उन्नीस सौ इकहत्तर में। जबकि जो दूसरी रचना है देखिए दिल्ली मेरा प्रदेश, सी में है ना, विकल्प नंबर तीन है देखिए दिल्ली मेरा प्रदेश, ये किसकी है, रघुवीर सहाय की रचना है, ये भी किसमें है, डायरी साहित्य है ये भी। ठीक है, तो इन्होंने कब लिखा है, ये 1976 में लिखा है। जबकि एक साहित्यिक की जो डायरी है ये किसकी है, गजानन माधव मुक्तिबोध की है। हालांकि डायरी इसमें लिखा है जरूर, लेकिन ये क्या है, इनका निबंध संग्रह है। क्लियर है। उसके बाद आता है ऋण जल और धन जल, तो ये किसका है, फणीश्वरनाथ रेणु का है, ये रिपोर्ताज है। क्या है ये, रिपोर्ताज है, 1977 में लिखा गया है।
ऋण जल धन जल। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए, डायरी साहित्य कौन है? प्रवासी की डायरी और दिल्ली मेरा प्रदेश। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। निम्नलिखित में से विदेशी परिवेश पर आधारित कौन से उपन्यास नहीं है? तो देखिए विदेशी परिवेश पर बोला है, तो विकल्प हैं परिशिष्ट, चक्रव्यूह, वेदिन और सफर के साथी। तो देखिए इनमें से जो नहीं है वो है परिशिष्ट। तो गिरिराज किशोर के जो उपन्यास हैं वो हमने पीछे वाली जो वीडियो थी हमारी, जो मॉक टेस्ट तीन था, वहाँ पर हमने गिरिराज किशोर के उपन्यासों की चर्चा की हुई है। तो परिशिष्ट विदेशी परिवेश पर आधारित नहीं है और चक्रव्यूह भी नहीं है। तो चक्रव्यूह किसका है? देखिए श्रवण कुमार गोस्वामी का उपन्यास है। वेदिन निर्मल वर्मा का है, विदेशी परिवेश पर आधारित है, जबकि सफर के साथ ही सुनीता जैन का है, ये भी किस पर है? विदेशी परिवेश पर आधारित है। तो पहले के दो नहीं हैं और बाद के दो जो हैं वो विदेशी परिवेश पर आधारित हैं। क्लियर है? तो इस तरीके से आपको प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिए कि आधार क्या है, किस चीज़ पर आधारित है उपन्यास। तो उपन्यासों के बारे में थोड़ी सी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो इसका होगा विकल्प नंबर ए और बी बिल्कुल सही, विकल्प नंबर दो। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अरस्तु के विरेचन पद की व्याख्या विद्वानों ने किन अर्थों में की है? धर्मपरक, राजनीति परक, कलापरक या फिर अर्थपरक। तो देखिए अरस्तु के जो विरेचन पद है इसकी व्याख्या जो है विद्वानों ने की है धर्मपरक और कलापरक। तो इसका जो सही उत्तर क्या होगा? देखिए धर्मपरक और कलापरक, मतलब ए और सी। तो एक जो विकल्प नंबर एक है वो क्या है? सही है। क्लियर है? अगला हम देख लेते हैं कि बिंब के अनिवार्य तत्व क्या क्या हैं। तो देखिए बिंब के लिए कौन सी चीज़ें अनिवार्य हैं? विवरणात्मकता, कल्पना, स्पाट बयानी या फिर इंद्रियता। तो इसके लिए जो सही है देखिए वो है कल्पना और इंद्रियता। तो ये दो चीज़ें हैं बिंब के लिए अनिवार्य। क्लियर है? अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। कॉलरिज के अनुसार कल्पना दार्शनिक चिंतन का परिणाम नहीं है, कल्पना कारित्री प्रतिभा है, यही कवि की सर्जनात्मकता है। कल्पना की मूल प्रवृत्ति केवल अनुकृति परक है, कल्पना में वैज्ञानिक सुशृंखलता नहीं होती। तो इनमें से हमने सही देखने हैं, दो इसमें से सही होंगे, दो नहीं है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी और डी इसमें क्या है, सही है। यही कॉलरिज ने कहा है कि कल्पना क्या है, कारित्री प्रतिभा है। ठीक है, जो कारित्री और भावयित्री दो तरह की होती है ना प्रतिभा, तो इन्होंने कहा है कि कल्पना क्या है, कारित्री प्रतिभा है, यही कवि की क्या है, सर्जनात्मकता है, है ना। और डी कहते हैं कि कल्पना में वैज्ञानिक श्रृंखलता नहीं होती, तो वैज्ञानिकता की जरूरत कल्पना में नहीं पड़ती, है ना, कि कल्पना में तो हम कुछ भी सोच सकते हैं। तो ये चीज़ें किसने कही हैं, कॉलरिज ने कही हुई हैं। तो बी और डी क्या है, सही हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, इनमें से कौन से अलंकार सादृश्यमूलक हैं। तो देखिए अलंकारों के बारे में भी हमें थोड़ी चीज़ें पढ़नी पड़ेगी अब, क्योंकि एक आधा प्रश्न जो है हर बार अलंकारों से पूछा जा रहा है Nta के एग्जाम में। हालांकि पहले क्या होता था कि अलंकार वगैरह वगैरह कम पूछे जाते थे, नहीं पूछा जाता था इनको, लेकिन अब हमें इनकी थोड़ी सी डेफिनेशंस वगैरह देखना ज़रूरी है। तो देखिए इसमें विभावना, व्यतिरेक, उत्प्रेक्षा या फिर असंगति। तो जो सादृश्य मूलक अलंकार हैं देखिए वो हैं व्यतिरेक और उत्प्रेक्षा। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा बी और सी। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं हम। निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित कीजिए। तो देखिए सुमेलित करना ये बहुत सिंपल पोर्शन होता है हमारे जो ugc net hindi के एग्ज़ाम में, क्योंकि एक भी अगर आपकी मिल जाती है कई बार तो आपका पूरा का पूरा प्रश्न जो है सॉल्व हो जाता है। तो देखिए पंडिया सल सत बखाणई देही बुद्ध बसंत न जाणई। तो बहुत बार ये पंक्तियाँ पूछी गई हैं कि किसकी हैं, सरप्पा की हैं। जबकि बारह बरसी ले कुकर जी हैं औ तेरह ले जी हैं सियार। तो ये जो जागनिक है परमाल रासों से उनकी ये ली गई हैं। मतलब ए के साथ क्या है देखिए दो है, जबकि बी के साथ क्या है तीन है, और सी के साथ देखिए बड़ कौशल तुअ राधे किनल कनोही लोचन आधे। तो ये हैं विद्यापति की पंक्तियाँ। जाति ओछा पाति ओछा ओछा जन्मू हमारा। तो देखिए जाति की बात की हुई है, जाति की बात जहाँ पर आएगी तो वो किसकी है, रैदास की हैं। तो इनकी पंक्तियों के बारे में भी हमने डिस्कस किया हुआ है, जो जो इनकी महत्वपूर्ण पंक्तियाँ हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम, प्रश्न नंबर सड़सठ। इसमें देखिए क्या कहते हैं, निम्नलिखित क्रांतिकारी कविताओं को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित कीजिए। देखिए मॉक टेस्ट देने का फायदा ये होता है कि हमें पता चल पड़ता है, प्रश्नों से ही हम बहुत कुछ सीखते हैं। तो देखिए जो भी ये रचनाएं हैं ये कैसी हैं, क्रांतिकारी कविताएं हैं। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछ लिया जाए कि कौन सी कविता जो क्रांतिकारी है या क्रांतिकारी नहीं है। ठीक है, तो देखिए चार हमारे पास हैं, तो हमने एक तरीके से इनको भी क्या करना है, याद करना है। तो वीरों का कैसा हो बसंत, ये किसकी है, ये है सुभद्रा कुमारी चौहान की। ठीक है, विकल्प नंबर पाँच। ठीक है, कैदी और कोकिला, तो ये किसकी है, माखनलाल चतुर्वेदी की। तो विकल्प नंबर दो है। देखिए आगे जो रचनाकारों में है, है ना, कैदी और कोकिल किसकी है, माखनलाल चतुर्वेदी की। उसके बाद देखिए जवानी, तो ये किसकी रचना है, बालकृष्ण शर्मा नवीन, चौथा। ठीक है, हिमाद्री तुंग श्रृंग से, तो ये किसकी है, जयशंकर प्रसाद। तो मतलब इसका क्या होगा सही आंसर, वीरों का कैसा हो बसंत, सुभद्रा कुमारी चौहान, ए के साथ जहाँ पर पाँच है, विकल्प नंबर तीन इसका क्या है, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो इस तरीके से आप इनको मिलान कर सकते हैं, अगर आपको एक भी आ जाता है तो आपका निकल जाता है वो चीज़। ठीक है, अगला प्रश्न देख लीजिए सिक्सटी एट्थ, ये कहते हैं कि निम्नलिखित मिथकीय कविताएं। तो देखिए अब ये कौन सी कविताएं हैं, मिथकीय कविताएं हैं, तो उनको कवियों के साथ सुमेलित करना है। तो हो सकता है अब इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि मिथकीय कौन सी हैं, तो यहाँ से हमें चार चीज़ें हमारी और ही क्लियर हो गई कि मिथकीय कविताएं ये हैं। जैसे प्रमथ्युगाथा, तो ये किसकी है? देखिए धर्मवीर भारती की, है ना। धर्मवीर भारती का क्या है? प्रमथ्युगाथा। तो मतलब ए के साथ क्या है, जहां पर दो है, जय भारत, जय भारत मैथिली शरण गुप्त की है, ये हम सब जानते हैं, है ना। तो बी के साथ क्या है? चार है। और आत्मजयी कुंवर नारायण की है। सी के साथ क्या है? एक है। और संशय की एक रात, ये किसका है? नरेश मेहता का। डी के साथ मतलब क्या है? तीन है। तो विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं उनहत्तरवां। ये कहते हैं कि काव्य पंक्तियों को उनके रचनाकारों के साथ मिलाना है। तो देखिए जितनी भी पंक्तियां दी गई हैं उनमें से हमने देखना है। सबसे इजी और सिंपल देखिए डी जो है, अभिधा उत्तम काव्य है मध्य लक्षण लीना, तो ये किसने कहा है? ये देव ने कहा है, मतलब डी के साथ जहाँ पर एक है। तो विकल्प नंबर दो देख लीजिए, वहाँ से ही पूरा का पूरा हमारा मिल रहा है और डी के साथ कहीं भी पहला नहीं है, तो हमने सिंपली दो को करेक्ट कर लेना है। सेवर सिपाही हम उन राजपूतन के, तो ये ठाकुर की हैं, है ना। सी के साथ क्या है? तीन है, मतलब विकल्प नंबर क्या है? दो जो है हमारा वो बिल्कुल सही है। क्लियर है। प्रश्न नंबर सत्रहवां देख लेते हैं। अंधा युग के निम्नलिखित संवादों को उनके पात्रों के साथ सुमेलित करना है। तो देखिए अंधा युग भी बहुत महत्वपूर्ण जो नाटक है, है ना, इससे भी प्रश्न पूछा जाता है, है ना। तो ये देखिए सबसे पहले है वध मेरे लिए नहीं रही नीति, वह है अब मेरे लिए मनोग्रंथि। तो ये किसकी पंक्तियां हैं? यह है अश्वत्थामा की, ठीक है। तो ए के साथ देखिए चार कहाँ पर है? विकल्प नंबर तीन में। जबकि आप इस तरीके से भी याद रख सकते हैं इसको। देखिए गूंगों के सिवा आज मेरी कौन बोलेगा मेरी जय। तो मतलब लास्ट में जब सब कुछ खत्म हो गया था तो धृतराष्ट्र ये चीज़ कहता है कि आज जो है गूंगों के सिवाय मेरी कोई भी जय करने वाला नहीं बचा है। तो इस तरीके से विकल्प नंबर तीन क्या है इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो इन पात्रों के संवादों को याद करना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी ना सिर्फ अंधा युग बल्कि जितने भी हमारे नौ दस लगे हुए हैं उनको हमने एटलीस्ट एक बार देख लेना है कि उनमें कौन-कौन से पात्र हैं, उनके प्रमुख संवाद क्या-क्या हैं। क्लियर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर इकहत्तरवां, निम्नलिखित उपन्यासों को उनसे संबद्ध पात्रों के साथ सुमेलित कीजिए। तो देखिए जितने भी ये तीन उपन्यास हैं ये हमने तीनों किए हुए हैं अपनी वीडियोस में, है ना। तमस, महाभोज, सॉरी तमस, राग दरबारी और झूठा सच, इनको हमने अच्छे से किया हुआ है। तो इनके पात्रों के बारे में हमने डिस्कस किया हुआ है उसमें कि कौन सा पात्र है, कैसा वो पात्र है। तो तमस का जो रिचर्ड है देखिए ए के साथ क्या है, तीन है, तो विकल्प नंबर तीन ही इसका क्या है, सही उत्तर होगा। राग दरबारी का रंगनाथ है और महाभोज का सुकुल बाबू है, ठीक है। सी के साथ क्या है, एक है, और झूठा सच की क्या है, तारा है।
ठीक है, विकल्प नंबर तीन देखिए, ठीक है, तमस का कौन सा है? रिचर्ड है। तो आपने इस तरीके से इसको याद रखना है उनके पात्रों को। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित आत्मकथाओं को उनके लेखकों के साथ सुमेलित कीजिए। तो आत्मकथाएं मतलब जो कथेतर गद्य हैं, है ना, कथेतर मतलब कि जो हमारे गद्य साहित्य की अन्य जो विधाएं हैं, जैसे जीवनी हो गया, आत्मकथा हो गया, या फिर आपके रेखा चित्र हो गया, संस्मरण हो गया, डायरी हो गया, रिपोर्ताज हो गया, तो उनको पढ़ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि उनसे प्रश्न पूछा ही जाता है और वो बहुत कम रचनाएं हैं, तो उनकी जो मेन मेन रचनाएं हैं उनको याद कर लेना है, है ना, उनसे अक्सर प्रश्न जो है वो पूछ लिया जाता है, तो इसकी जानकारी हमें होनी चाहिए। तो देखिए यहाँ पर आत्मकथाओं के बारे में पूछा है, जो हादसे है देखिए ये रमणिका गुप्ता का है, तो ए के साथ पाँच मतलब विकल्प नंबर तीन इसका क्या है, सही है। मुड़ मुड़ कर देखता हूँ, तो ये किसकी रचना है देखिए, मुड़ मुड़ कर देखता हूँ, राजेंद्र यादव। शिकंजे का दर्द सुशीला टाकभौरे का है, ठीक है, तो सी के साथ क्या है, एक है। जूठन, तो जूठन किसकी है, ओम प्रकाश वाल्मीकि की रचना है, ठीक है, तो जूठन ओम प्रकाश वाल्मीकि की, डी के साथ क्या है, दो हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इनको मैच कर सकते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित आलोचना ग्रंथों को उनके लेखकों के साथ सुमेलित कीजिए। कामायनी एक पुनर्विचार, इसकी चर्चा हमने पीछे वाली वीडियोस में भी कर ली थी, है ना, मॉक टेस्ट नंबर तीन में। तो कामायनी एक पुनर्विचार किसका है, मुक्तिबोध का है, है ना। अधूरे साक्षात्कार नेमीचंद्र जैन का। इतिहास और आलोचना नामवर सिंह की है, जबकि प्रेमचंद और उनका युग किसका है, रामविलास शर्मा की कृति है, आलोचना आलोचनात्मक ग्रंथ हैं। क्लियर है, तो आप इनको भी इस तरीके से मैच कर सकते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम, प्रश्न नंबर चौहत्तरवां, रसास्वाद में वासनात्मक तथा स्थिर मनोवृत्तियां जिनके द्वारा चरित्र की सृष्टि होती है, साधारणीकरण के द्वारा आनंदमय बना दी जाती है, इसलिए यह वासना का संशोधन करके उनका साधारणीकरण करता है। तो देखिए साधारणीकरण जो रस वाला है, जो हमारा साहित्य शास्त्र वाला है, या यूं कहें काव्यशास्त्र का जो पोर्शन है, वहाँ से ये प्रश्न लिया गया है कि साधारणीकरण के संबंध में विद्वानों ने क्या-क्या चीज़ें कही हुई हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर ए इसका सही है कि जो ये बात मैंने अभी पढ़ी ये किसने, जयशंकर प्रसाद ने बोला है, जबकि बी के साथ जो देखिए विकल्प नंबर चार होगा डॉक्टर नगेंद्र। तो आप चाहें वीडियो को पॉज करके इसको पढ़ भी सकते हैं कि क्या-क्या चीज़ें उन्होंने कही हैं, या फिर आपके पास अगर दिसंबर 2019 का पेपर होगा पढ़ा हुआ तो आप वहाँ से भी उसको करेक्ट कर लीजिएगा कि इसका जो विकल्प नंबर एक जो है वो क्या होगा, सही होगा। ठीक है, अगला हम देख लेते हैं प्रश्न। अगला प्रश्न है आज का आखिरी जो हमारा प्रश्न है, ये देखिए निम्नलिखित विचारधाराओं को उनसे संबंध लेखकों से सुमेलित कीजिए। तो देखिए ये विचारधाराओं से लेकर के ये वाली बात भी हमने जो पीछे वाली हमारी मॉक टेस्ट तीन की वीडियो थी उसमें डिस्कस कर लिया कि कौन सा मार्क्सवादी है, कौन सा अस्तित्ववादी है, मनोविश्लेषणवादी है या फिर उत्तराधुनिकतावादी है। वहाँ पर हमने डिस्कस इसको किया हुआ है अच्छे से उस वाली सीरीज में जो हमारा तीसरा भाग है इसका, है ना, वहाँ पर आपको ये भी ये चीज़ मिल जाएगी। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं मार्क्सवाद जो एंगेल्स था, है ना, कार्ल मार्क्स और एंगेल्स, इन्होंने इसकी क्या की स्थापना की थी मार्क्सवाद की, है ना। तो ए के साथ क्या है, विकल्प नंबर दो होगा, तो ऑप्शन नंबर एक इसका क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। अस्तित्ववाद, तो अस्तित्ववादी कौन थे, देखिए ये थे कॉफका। कौन है? कॉफका। मनोविश्लेषणवादी युंग, ठीक है। और उत्तराधुनिकता है रोला बर्थ, तो उत्तराधुनिकता किसके साथ होगा, रोला बर्थ, तो डी के साथ क्या है, तीन है, तो विकल्प नंबर ए इसका बिल्कुल सही है। तो ये थे दोस्तों इक्यावन से लेकर के पचहत्तर तक प्रश्न। अगर इन प्रश्नों में कुछ एक त्रुटियां रह गई हैं या कुछ एक प्रश्नों के उत्तर मुझसे गलत बताए गए हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन जा, में जाकर बता सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, तो आप वहां से जाकर सीधे हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।